हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे हम जो computer institute खोलते हैं या फिर खोलने की सोच रहे हैं उनकी क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मेरे पे कमेंट आते हैं और इंस्टाग्राम पे आता है, मेल पे बात होती है कि हमारी क्या एजुकेशन की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। मैं टेंथ पास आउट हूँ, मैं ट्वेल्थ हूँ, मैं ग्रेजुएशन लेवल का हूँ, मैं बीटेक हूँ या फिर मैं डिप्लोमा इंजीनियरिंग हूँ। इस तरीके से मेरे पास क्वेश्चन आते हैं। तो इस वीडियो आज मुझको इसलिए बनाना पड़ा क्योंकि उन सबको सबको जवाब देना ज़रूरी है और उनको भी आज पता चल जाएगा। और ऐसे जो व्यूअर्स हैं जो आगे जाके चैनल पे भी आएंगे या फिर ऑलरेडी हैं, उनको भी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी, उनको भी समझ में आ जाएगा कि कौन-कौन सेंटर को खोल सकते हैं। ठीक है, अब क्या होता है कि कोई इंस्टीट्यूट से किसी ने एक साल का डिप्लोमा कर लिया या फिर कोई सिक्स मंथ का कर लिया, ठीक है, या फिर कोई कहीं पढ़ा रहा है, ठीक है, अब वो चाहता है मैं अपना खुद अपना एक सेंटर खोलना चाहता हूँ, तो उसके सामने दिक्कत ये आती है कि अब वो खोल सकता है कि नहीं खोल सकता है। ठीक है, क्या क्या इसमें, क्योंकि उसे कुछ नहीं पता होता, केवल उसे तो ये पता होता है कि वहाँ पर मैं टीचिंग करा रहा हूँ। अब मुझे ना तो Registration का कुछ पता है और ना मुझे ये पता है कि इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए या फिर मैं जो सर्टिफिकेट दूंगा वो मैं कैसा दूंगा। ठीक है, वो है कि इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, तो इस बात को मैं आज क्लियर करता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपका स्वागत है grow with prashant चैनल में। मैं प्रशांत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। आज हम बात करेंगे कि कैसे हम इंस्टीट्यूट जो खोलने की सोच रहे हैं आ, उनकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, मतलब कौन खोल सकता है। तो देखिए, खोलने को तो आप टेंथ पास आउट भी खोल सकता है। एक होता है कि आप अपना पैसा लगा रहे हो और वहाँ पर फैकल्टी रखे या टीचर रखे हो, उसको आप मैनेज कर रहे हो, ये भी एक तरीका है कि आपने लैब लगा दी, आपने पूरा सेटअप तैयार कर दिया और उसके बाद आपको नॉलेज नहीं है कंप्यूटर वगैरह की स्किल्स, आपने कभी कोर्स नहीं करा, बट आप चलाना चाहते हो सेंटर, तो ये भी हो सकता है कि आप अपना पैसा लगा रहे हो और फिर आपने एक मैनेजमेंट आपने रख लिया, टीचर रख लिया, काउंसलर रख लिया, इस तरीके से आप चला सकते हो। ठीक है, बट इसमें कंडीशन ये रहती कि अब क्या होता है कि कोई बंदा है जिसने सीख चुका है या फिर पहले से ऑलरेडी कहीं पढ़ा रहा है, ठीक है, तो वो सोचता है कि मैं भी अपना सेंटर खोलूँ, ठीक है, तो फिर अब वो खोल सकता है, तो उसी को पढ़ाना है, उसी को सारा मैनेज करना है, उसी को एडमिशन लेना है, ठीक है, क्योंकि अभी वो स्मॉल स्केल पर खोल रहा है तो वो अभी सारा काम खुद ही करेगा, क्योंकि उसके पास अभी इतनी अर्निंग सोर्स नहीं है कि वो सारा जो स्टाफ का हैंडल कर सके, सैलरी वगैरह दे सके, तो वो खोल सकता है। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, बस शर्त ये है, आपको अगर अच्छा इंस्टीट्यूट चलाना है तो देखिए आपने अगर टीचिंग करा रखी है तो तो बहुत अच्छा है ही कि आप कंप्यूटर टीचर हैं, थे और कहीं पढ़ा रहे थे, आप अपना खोलना चाह रहे हो, उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है क्योंकि उनको एक्सपीरियंस है वो कैसे पढ़ाना है, ठीक है। बाद में स्टूडेंट कैसे पढ़ाना है, ये स्टूडेंट को कैसे एडमिशन लेना है, वो सब चीज़ें आप मेरे वीडियो से सीख लोगे। आप मेरे प्लेलिस्ट पे जाएंगे, वहाँ आपको सारी मिल जाएगी, ठीक है। उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, धीमे धीमे ट्रेंड आप हो जाओगे। अब बात आती है, कोई ट्वेल्थ पास आउट है, कोई ग्रेजुएशन लेवल का है, ठीक है, या फिर कोई कह रहा है कि मैं टेंथ पास आउट हूँ और मैं आगे पढ़ाई नहीं कर सका, बट मैं मेरे को बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, मैं पाँच छः साल से वर्क कर रहा हूँ, सारे जो सॉफ्टवेयर हैं उन पर काम कर रहा हूँ, तो ठीक है आप खोल सकते हो। बट ये है कि आप थोड़ा सा अगर ट्वेल्थ लेवल का होगा तो ज़्यादा अच्छा है, ग्रेजुएशन लेवल का और अच्छा है, बीटेक वाला भी खोल सकता है, कोई भी खोल सकता है। बस शर्त यही है आपके पास स्किल्स होने चाहिए, कंप्यूटर स्किल्स आपके होने चाहिए। अब देखिए वो क्यों होना चाहिए। सपोज़ करिए मेरे को आ, कि सेंटर मैंने खोल लिया, ठीक है, अब मैंने वहाँ पर टीचर रख दिए। अब क्या होता है कि वो अपना पढ़ा रहे हैं, अब मेरे को तो कुछ नॉलेज है नहीं, ना तो अकाउंट की नॉलेज है कि टैली का सॉफ्टवेयर होता है, या फिर एम एस ऑफिस में क्या होता है, वर्ड में क्या होता है, एक्सेल में क्या होता है, या फिर जॉब किस किस की रिक्वायरमेंट निकलती रहती हैं, तो मुझको तो नहीं पता। मैंने तो अपना पैसा लगा दिया और मैं अपना डायरेक्टर बना हुआ हूँ और सारा काम फैकल्टी कर रही है। मगर बट अगर आपको नॉलेज होगी, आपके स्किल्स होंगे, मतलब कंप्यूटर स्किल्स, आपका डिप्लोमा होल्डर हो गए या कोई भी आपने सर्टिफिकेट कोर्स कुछ भी कर रखा हो आपके पास होगा, तो आप मॉनिटरिंग कर सकते हो अच्छी तरीके से कि वो क्या पढ़ा रहा है, वो सही पढ़ा रहा है कि नहीं पढ़ा रहा है। क्योंकि देखिए सेंटर आपका है, ठीक है, अब टीचर जो आपने रखा वो अपनी मनमानी कर सकता है, कुछ भी पढ़ा सकता है, ठीक है। अब स्टूडेंट की समझ में आ रहा नहीं आ रहा, ये भी दिक्कत होती है, तो फिर उसमें फिर आपके सेंटर की ज़्यादा ग्रोथ रुक जाएगी, क्योंकि आप तो इसमें मॉनिटरिंग कर ही नहीं, क्योंकि आपको पता ही नहीं क्या चल रहा है मार्केट में, क्या फ़ीस चल रही है, क्या कोर्स आने वाले हैं, क्या अपडेट हो रहा है सॉफ्टवेयरों में, वो आपको कुछ पता नहीं। आप तो डिपेंड हो गए उस फैकल्टी पर, ठीक है। अब वो उल्टा सीधा जैसा ही पढ़ा रहा है वो एक तरीके से आपके लिए बेस्ट है, मगर अगर आपको आता होगा तो आप उसको नोटिस कर सकते हो, स्टूडेंट उसका फीडबैक ले सकते हो कि आपको क्या दिक्कत आ रही है, और फिर आप फैकल्टी चेंज करिए, ठीक है। तो इस तरीके से रहता है, तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आपके पास स्किल्स होंगे, कंप्यूटर स्किल्स का कोर्स को कोई भी कोर्स कर रखा हो, मगर कंप्यूटर नॉलेज होगी तो आप बेहतर तरीके से चला सकते हो सेंटर को, ठीक है। अब आपको नॉलेज नहीं होगी तो कोई भी बेवकूफ़ बना के आपको चला जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि वो ना तो स्टूडेंट काउंसलर भी सही से काम नहीं करेगा, कोई भी नहीं करेगा, क्योंकि उसे पता ही नहीं क्या अपडेट चल रहा है। ये तो आप ही को मॉनिटरिंग करना है जिसका सेंटर है, क्योंकि उसी की जिम्मेदारी बनती है। नहीं तो उसको क्या उसे अपनी सैलरी से मतलब, वो अपनी सैलरी हर मंथ लेगा और उसे कोई मतलब नहीं, ठीक है। आपको ये दस स्टूडेंट आ रहे हो, बीस आ रहे हो, पचास आ रहे हो, उसे तो केवल पढ़ाना है, ठीक है। मगर आपको लॉन्ग टाइम तक चलाना है सेंटर को, तो इसलिए आपको मॉनिटरिंग करना ज़रूरी है।
तो कहने का मतलब इस वीडियो में सीधी सी बात यह है कि अगर आपको कंप्यूटर नॉलेज है तो आप सेंटर खोल सकते हैं, वो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन कुछ भी हो सकती है, वो आपका डिप्लोमा होल्डर हो, कुछ भी हो, मतलब आप अगर आपके पास है स्किल्स तो बहुत अच्छा रहेगा, आप आराम से सब कुछ मैनेज कर लोगे, ठीक है। नहीं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी, आप एक्सेल पे मेंटेन नहीं कर पाओगे, खुद भी फीस को नहीं ले कर पाओगे, या फिर बहुत सारी चीज़ें होती है, स्टूडेंट का डाटा नहीं कर पाओगे क्योंकि आपको आता ही नहीं है, ठीक है। तो ये बात रहती है, मत थोड़ा बहुत तो आपको नॉलेज होनी चाहिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो उन लोगों को आज इस वीडियो के द्वारा माध्यम से जवाब मिल गया होगा कि भाई आप खोल सकते हो, बट आप अच्छी तरीके से मॉनिटरिंग आपको करना पड़ेगा, आपको सीखना पड़ेगा, ठीक है, तभी आप अच्छे तरीके से चला पाओगे, नहीं तो मार्केट में आप दूसरे सेंटर को बीट नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो नई नई टेक्नोलॉजी लाएगा, नए नए कोर्स लाएगा और नए नए पैटर्न से पढ़ाएगा, तो फिर वो आप कैसे करोगे, क्योंकि आपको तो उसमें इंटरेस्ट ही नहीं है, आपको कंप्यूटर कभी सीखा ही नहीं, कुछ भी नहीं करा, या छोटा मोटा कोर्स कर लिया पर आपको इंटरेस्ट नहीं है, तो उसमें दिक्कत फिर ये आ जाएगी। तो चलिए अब इसी वीडियो को यहाँ पर स्टॉप करते हैं, और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो चैनल को देख रहे हैं बट वो सब्सक्राइब नहीं करे, क्योंकि वो सब्सक्राइब नहीं करते, वो चैनल देख के फिर हट जाते हैं और फिर नोटिफिकेशन उनको आता ही नहीं है, कोई नए वीडियो आते हैं तो वो एक तरीके से इन्फॉर्मेशन से फिर रह जाते हैं, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको किसी और चैनल पर नहीं मिलेगी, ठीक है। तो कहने का मतलब ये था, आप प्लीज़ सब्सक्राइब करिए चैनल को, बेल आइकन को दबाइए, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते जाएँ, मेरे जो वीडियो आए लेटेस्ट वो आपको टाइम टू टाइम मिलते जाएँ। तो चलिए वीडियो को स्टॉप करते हैं, और जैसे भी आपको कोई क्वेश्चन हो, कोई रजिस्ट्रेशन के क्वेश्चन हो, कैसे क्या करना है, आपको कोई माइंड में कुछ भी सवाल के सवाल हो, वो आप मुझसे Email id मेरी डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक है, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, अपना नंबर शेयर कर सकते हैं कमेंट में, जैसा भी आपको उचित लगे आप कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी तरीके से हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टॉप करते हैं, आगे कुछ और टॉपिक पर बात करते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।